हेलो स्टूडेंट्स, Tally prime की यूट्यूब की ऑनलाइन क्लास में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और आज की इस क्लास में हम सीखने वाले हैं पेमेंट और receipt VOUCHER के बारे में। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे भी हमें PAYMENT VOUCHER को लेके और receipt VOUCHER को लेके इस बात का कंफ्यूजन रहता है भी हमें receipt VOUCHER के दौरान कौन से अकाउंट को हमें डेबिट करना होता है, कौन से अकाउंट को क्रेडिट करना होता है। या फिर PAYMENT VOUCHER की बात करें तो PAYMENT VOUCHER में हमें सबसे पहले किसको डेबिट करेंगे और किसको हम क्रेडिट करेंगे। तो ये आज की इस क्लास में हम आपको ये सारी बातें रियल बिजनेस के प्रैक्टिकल वाउचर के साथ समझाने वाले हैं कि अगर हमें किसी वाउचर की पेमेंट एंट्री करनी हो तो उस कंडीशन में हमें कौन से वाउचर की जरूरत होती है और receipt VOUCHER के दौरान हमें कौन से वाउचर की जरूरत होती है। तो ये सारी बातें आज की इस क्लास में टैली सॉफ्टवेयर में और हम बीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में दोनों में हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से समझाने वाले हैं और ये सारा कंफ्यूजन आपका आज की इस क्लास से दूर होने वाला है। तो Video को एंड तक जरूर देखना, कोई भी स्टेप इस Video का स्किप बिल्कुल भी मत करना। और Video की शुरुआत करें उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन भी है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी आप जरूर हिट कर लेना, क्योंकि आगे भी आपको इस चैनल पर इसी टाइप की अकाउंटिंग से रिलेटेड, जीएसटी से रिलेटेड नई नई Video लगातार मिलती रहेगी। तो शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम बात करते हैं भी हमें पेमेंट और receipt VOUCHER टैली सॉफ्टवेयर में कहाँ मिलते हैं। जैसे हमने टैली सॉफ्टवेयर को ओपन किया और उसके बाद में हम वाउचर्स पे जाएंगे, ऑप्शन पे एंटर प्रेस करेंगे, तो उसके बाद में जो भी हमारे वाउचर्स होते हैं उनकी सभी की शॉर्टकट कमांड हमारे सामने लिस्ट वाइज यहाँ पर शो होती है, जिसके अंदर हमारे पास एक पेमेंट भी है और इस पेमेंट का जो शॉर्टकट बटन है वो है F5 और रिसिप्ट की अगर बात करते हैं वो है F6। चाहे आप इस रिसिप्ट के बटन पे क्लिक कर दो माउस से, चाहे आप कीबोर्ड से F6 का बटन प्रेस कर दो। अब उसके बाद सबसे पहले हम बात करते हैं PAYMENT VOUCHER की, हमें PAYMENT VOUCHER की किस कंडीशन में जरूरत पड़ती है। तो सबसे पहले हम चलते हैं एक वाउचर पे। हमारे सामने एक ये वाउचर है श्री गणेश एंटरप्राइजेस का, यानी कि हमने श्री गणेश एंटरप्राइजेस से प्रोडक्ट हमने परचेज की है। सबसे पहले हम आपको किस किस कंडीशन में PAYMENT VOUCHER का यूज होता है वो सारी बातें हम इस Video में आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम एक हमारे बुक्स के अंदर एक लेजर है, डिस्प्ले पर हम चलते हैं, अकाउंट्स बुक पे चलते हैं, लेजर पे चलते हैं। श्री गणेश एंटरप्राइजेस, यानी कि श्री गणेश एंटरप्राइजेस से हमने ये परचेज वाउचर के अंदर ये परचेज की एंट्री करी थी। प्रोडक्ट आपके पास कोई भी हो सकता है और इनवॉइस की वैल्यू आप यहाँ पे देख सकते हो इक्यावन सौ पचास रुपए की। अब हमें इस प्रोडक्ट के अगेंस्ट में, यानी कि इस इनवॉइस के अगेंस्ट में पेमेंट करनी होती है। तो ऐसी कंडीशन के जब हमें किसी को भुगतान करना होता है तो उस कंडीशन में हम PAYMENT VOUCHER का यूज करते हैं। भुगतान आप चाहे किसी पार्टी को कर रहे हो, किसी कस्टमर को कर रहे हो या किसी खर्चे के अगेंस्ट के अंदर आप भुगतान कर रहे हो तो भी आपको PAYMENT VOUCHER ही यूज करना होता है। वाउचर पे हम चलते हैं और हम F5 button press करेंगे।
और सबसे पहले हमारे सामने ये वाउचर नंबर आता है। तो हमारे पास जो भी वाउचर आया है, यानी कि हमने श्री गणेश एंटरप्राइजेज को ये पेमेंट करी है और उस पेमेंट के अगेंस्ट में इस सप्लायर्स के द्वारा हमें ये receipt VOUCHER दिया गया, यानी कि अब ये हमारी तरफ से PAYMENT VOUCHER रहता है और हमारा जो सप्लायर्स है उसकी रिसिप्ट रहती है। तो हमने इसका चार हजार रुपये का भुगतान किया है और इसका जो रिसिप्ट का नंबर है वो है वन फाइव टू फोर का। तो हम यहाँ पे वन फाइव टू फोर और उसके बाद में जो डेट है वो है दस नवंबर, तो एफ टू से हम डेट चेंज करते हैं दस ग्यारह। और उसके बाद में सबसे पहले ऑप्शन आपके पास आएगा बाई, या आपके पास टैली है तो उसके अंदर डी आर आ रहा होगा, तो आप इसको चेंज भी कर सकते हो, टू बाई भी कर सकते हो या फिर इसको डी आर सी आर कर सकते हो, जो भी आपको इजी लगे मेथड उसके अंदर आप चेंज कर सकते हो। तो इसका आप इसके अंदर चेंज करना चाहते हो तो आप इसको एफ बारह बटन प्रेस करोगे तो आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हो। We use D R C R instant to two by during the voucher entry, यानी कि आप इसको सी आर डी आर की जगह टू बाई रखना चाहते हो या टू बाई की जगह सी आर डी आर करना चाहते हो। तो अगर आप इसको यस करोगे और कंट्रोल ए से इस विंडो को एक्सेप्ट करोगे तो अभी जो हमारे सामने यहाँ पे बाई का जो ऑप्शन आ रहा था अब वहां पर वो डी आर का ऑप्शन आ गया, यानी कि डेबिट। तो सबसे पहले हमें डेबिट किसको करेंगे और हमारे रूल क्या कहते हैं कि अगर हम किसी को भुगतान करते हैं तो वो हमारा अकाउंट है जो डेबिट होता है। तो इस कंडीशन के अंदर हम श्री गणेश इंटरप्राइजेज को यहाँ पर भुगतान कर रहे हैं हमारी कंपनी की तरफ से, तो हम यहाँ पर श्री गणेश इंटरप्राइजेज के अकाउंट को डेबिट करेंगे। अमाउंट यहाँ पे लिखनी होती है, हमारे पास receipt VOUCHER की अमाउंट है चार हजार रुपये। क्रेडिट हम करेंगे कैश को, क्योंकि ये हमारे पास में है कैश रिसिप्ट आई हुई है। अब हम सबसे पहले अगर हमें कैश के थ्रू भुगतान हम कर रहे हैं तो हम कैश वाउचर को सेलेक्ट करेंगे, एंटर प्रेस हम करेंगे और उसके बाद में वाउचर को एक्सेप्ट करेंगे। ये तो था अगर हम किसी को बाई कैश भुगतान करते हैं, नकद भुगतान करते हैं तो। अब मान लीजिए आपने बैंक के थ्रू भुगतान किया, चाहे आपने चेक दिया हो, चाहे आपने ऑनलाइन ट्रांसफर करी हो, आरटीजीएस, एनईएफटी, जो भी आपने ऑनलाइन मेथड यूज किया हो, चाहे कोई यूपीआई पेमेंट करी हो, तो ऐसी स्थिति के अंदर जो हमारे पास यूपीआई नंबर रहता है वो उस यूपीआई नंबर को हम यहाँ पर वाउचर नंबर में डाल देते हैं। उसके बाद में डेबिट हमारी सेम वही पार्टी रहेगी, हम आपको दोनों एंट्री बता रहे हैं चार हजार रुपये। तो अब आपको यहाँ पर कैश की बजाय वो बैंक सेलेक्ट करना है जिस बैंक के थ्रू आपकी पेमेंट है जो क्लियर हुई है, यानी कि जिस बैंक से आपका पेमेंट है जो निकला है। मान लीजिए आपके पास एसबीआई बैंक है, ओ बी पीएनबी बैंक है या एचडीएफसी बैंक है, कोई भी हो सकते हैं। मान लीजिए मैं फॉर एग्जांपल एक लेजर यहाँ पर क्रिएट करता हूँ मेरा एसबीआई बैंक का, और अंडर में रखता हूँ इसको मैं बैंक अकाउंट में, कंट्रोल ए के साथ एक्सेप्ट करता हूँ। बाकी डिटेल में एक बार इसको स्किप कर रहा हूँ मैं।
जैसे हम इसको एंटर प्रेस करेंगे तो एसबीआई बैंक का अकाउंट है जो हमारा क्रेडिट होगा, क्योंकि हमारा जो पैसा है वो हमारे पॉकेट में से न निकलने की बजाय हमारे बैंक अकाउंट से पैसा निकल रहा है, तो हमारा बैंक बैलेंस इस कंडीशन में क्रेडिट होगा, बैंक बैलेंस हमारा कम हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे, पार्टी के अकाउंट को तो हम डेबिट करते हैं। अगर आपने कैश के थ्रू भुगतान किया है तो आपका कैश का अकाउंट क्रेडिट होगा। अगर आपने बैंक के थ्रू भुगतान किया, पेमेंट का मेथड बैंक के द्वारा कोई भी हो सकता है, ऑनलाइन हो सकता है, चेक हो सकता है, UPI payment, Google Pay, PhonePe, Paytm, जो भी आप मेथड यूज करते हो उस ऑप्शन के द्वारा ये क्लियर हो जाता है। उसके बाद में सारी डिटेल्स, चेक की डिटेल्स, आपकी यूपीआई की डिटेल्स सारी आप इसके अंदर लिख सकते हो और हम इसको एंटर प्रेस करेंगे। तो ये तो था हमारा PAYMENT VOUCHER। अब सेम इसी तरीके से मान लीजिए आपने कोई बिजनेस के अंदर कोई खर्चा किया है, मान लीजिए आपका कोई ऑफिस एक्सपेंसेस है, तो उस एक्सपेंसेस के अगेंस्ट के अंदर भी हम PAYMENT VOUCHER का यूज करते हैं। मान लीजिए जो भी आपके पास वाउचर है उस वाउचर की वाउचर का नंबर हम वहाँ पे डालेंगे और उसके बाद मान लीजिए हमने एक शॉप एक्सपेंसेस किया है या ऑफिस एक्सपेंसेस कर लेते हैं हम। मैंने ऑफिस एक्सपेंसेस के नाम से एक लेजर क्रिएट किया है, ग्रुप रहेगा ये हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और जीएसटी इसके ऊपर हमारी एप्लीकेबल नहीं है तो हम इसको not applicable करते हैं, इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। मान लीजिए आपने सौ रुपए का भुगतान किया है, वन हंड्रेड रुपीज आप एक्सपेंसेस को डेबिट करोगे और सेम मेथड ही उसी पे लागू हो जाता है। अगर आपने ये सौ रुपए की पेमेंट आपने बैंक के थ्रू करी है तो आपका बैंक का अकाउंट है वो क्रेडिट होगा। अगर आपने कैश पेमेंट करी है तो ऐसी स्थिति के अंदर आपका कैश का जो लेजर है वो क्रेडिट होगा। तो इस तरीके से हम PAYMENT VOUCHER का यूज करते हैं। सेम प्रोसेस हम चलते हैं receipt VOUCHER पे। अब receipt VOUCHER की जैसे हमारी कंपनी है, अब हमारी कंपनी को अगर हमारा कोई कस्टमर हमें कोई पेमेंट करेगा कैश में, तो ऐसी स्थिति के अंदर हम उसको भी हमारी कंपनी का रिसिप्ट हम देते हैं। तो मान लीजिए हमारे पास एक कस्टमर है श्यामलाल, उनको हमने प्रोडक्ट कुछ गुड सेल किया है। तो सबसे पहले हम एक बार श्यामलाल का लेजर ओपन करते हैं, डिस्प्ले पर हम चलते हैं, अकाउंट्स बुक पर चलते हैं और लेजर पे चलते हैं। श्यामलाल, और हमने पूरा डाटा ओपन कर लिया। आप देख सकते हो यहाँ पर ये हमने प्रोडक्ट सेल किया और ये इसका बाईस सौ चालीस रुपए का सेल इनवॉइस की वैल्यू है। अब मान लीजिए इस इनवॉइस के अगेंस्ट में हमारे पास श्यामलाल की पेमेंट आएगी, तो ऐसी स्थिति के अंदर हम क्या करने वाले हैं, receipt VOUCHER का हम यूज करेंगे। वाउचर पे चलती हैं और हम शॉर्टकट जो हमारी है एफ सिक्स बटन, तो जैसे हम एफ सिक्स बटन करेंगे तो ये हमारे सामने receipt VOUCHER आ जाएगा। और उसके बाद में जो हमारे पास वाउचर नंबर है रिसिप्ट का वो है एक हजार एक नंबर वाउचर है। यानी कि अब टैली सॉफ्टवेयर आप देख रहे हो यहाँ पे वाउचर नंबर दो दिखा रहा है। आप चाहते हो भी ये जो वाउचर नंबर है रिसिप्ट का, आप इसको यहाँ पर लिखना चाहते हो दो नंबर की जगह, तो ऐसी स्थिति में अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, जो हमारा वाउचर नंबर है उसको ऑटोमेटिक की बजाय हमें मैनुअल करना पड़ेगा। और मैनुअल करने के लिए हम अल्टर पे चलते हैं, वाउचर टाइप पे चलेंगे, रिसिप्ट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे वाउचर को, और आप देख सकते हो मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग है वो ऑटोमेटिक है, इसको हम यहाँ से मैनुअल कर देंगे।
और कंट्रोल ए के साथ इस विंडो को भी एक्सेप्ट करेंगे। वापस वाउचर पे आएंगे तो अब यहाँ पे देख सकते हो आप वो वाउचर नंबर है अपने हाथ से यहाँ पर लिख सकते हो। और अब क्रेडिट के ऑप्शन के अंदर आप देख सकते हो पहला ऑप्शन आपका सी आर का आ रहा है, पेमेंट के अंदर डी आर आ रहा था, यानी कि डेबिट आपको किसको करना है। और अब रिसिप्ट के अंदर आपको क्रेडिट किसको करना है। क्रेडिट हम किसको करेंगे कि जिस कस्टमर ने हमें पेमेंट करी है, यानी कि हमें रिसिप्ट हो रही है। अब रिसिप्ट हमारे रिसिप्ट के अकॉर्डिंग किसकी है, श्यामलाल की, तो यानी कि हम श्यामलाल के अकाउंट को क्रेडिट करेंगे क्योंकि ये केस हमारे बिजनेस के अंदर हमें रिसीव हो रहा है। श्यामलाल का लेजर हम क्रेडिट करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हो ऑटोमेटिक ये क्रेडिट की सीट में एंट्री आ जाएगी। और यहाँ पर हम इसकी दो हजार रुपए की एंट्री करेंगे और डेबिट अब रहेगा कैश। क्यों रहेगा कैश? क्योंकि इस कस्टमर ने हमें नगद भुगतान किया जिसके अगेंस्ट हमने ये कैश रिसिप्ट है जो इश्यू कर दी थी कस्टमर को, और कैश को हम डेबिट करेंगे। एंटर प्रेस करते हैं हम इस वाउचर को एक्सेप्ट करेंगे। अब मान लीजिए यही पेमेंट हमारे पास ऑनलाइन आती है, यानी कि ये पैसा हमारे पास कैश न रिसीव होके पैसा डायरेक्ट हमारे बैंक में ट्रांसफर हो जाता है। मान लीजिए कस्टमर ने हमें यूपीआई, फोन पे, गूगल पे या चेक के थ्रू पेमेंट कर दी, तो ऐसी स्थिति के अंदर जो भी हमारे पास ऑनलाइन का जो रिकॉर्ड वाउचर नंबर रहेगा, चेक नंबर है तो आप चेक नंबर लिख सकते हो, अदरवाइज आपका जो ऑनलाइन रेफरेंस नंबर के अंदर जो नंबर आता है वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। तो ऐसी कंडीशन के अंदर हम श्यामलाल के अकाउंट को क्रेडिट करेंगे और दो हजार रुपए से अब इस कंडीशन के अंदर मान लीजिए आपका पैसा एसबीआई बैंक के अंदर आ गया तो हम एसबीआई बैंक के अकाउंट को यहाँ से हम डेबिट करने वाले हैं। और उसके बाद में जो बैंक की डिटेल है, चेक नंबर वगैरह, वो सारी हम इस विंडो बैंक एलोकेशन की डिटेल के अंदर लिख सकते हैं। एंटर प्रेस करके हम इस वाउचर को भी एक्सेप्ट करेंगे, यानी कि इस तरीके से हम पेमेंट और रिसिप्ट वाउचर की एंट्री टैली सॉफ्टवेयर में कर सकते हैं। अब बात हम करते हैं बीजी सॉफ्टवेयर की। तो बीजी सॉफ्टवेयर के अंदर भी सेम प्रोसेस आपका रहेगा। इसके अंदर आपको ट्रांजैक्शन टैब पे आना है और उसके बाद में आप देख सकते हो यहाँ पर भी आपको दोनों ऑप्शन दिखाई देंगे, पेमेंट और रिसिप्ट का। सेम ऑप्शन आपका पेमेंट का ऐड हम करेंगे तो उसके बाद में जो आपका सबसे पहले ऑप्शन इसके अंदर भी डी आ रहा है, यानी कि उसके अंदर डी आर लिखा रहा था, इसके अंदर आपको खाली डी और सी ऑप्शन दिखाई देगा। अब मान लीजिए आप जिस भी पेमेंट पार्टी को आप पेमेंट कर रहे हो तो उस पार्टी का नाम यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे विजय ट्रेडिंग को मैंने पेमेंट करी है एक हजार रुपए की, और इसके बाद में रेफरेंस पूछा जाएगा अभी कौन से रेफरेंस के अगेंस्ट में है ये पेमेंट ये, तो ये हमारी जो हमारा इनवॉइस नंबर था उसका इनवॉइस नंबर यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पर आप अपनी इसकी जो रिसिप्ट नंबर वगैरह लिख सकते हो। उसके बाद में दूसरा ऑप्शन ऑटोमेटिक आपका सी का आ जाएगा, यानी कि आप क्रेडिट किसको करना चाहते हो, तो हम कैश को क्रेडिट करेंगे। सेम ऑप्शन आपका रिसिप्ट का भी रहेगा। इसके अंदर हम रिसिप्ट वापस चलते हैं, एड हम चलते हैं और उसके बाद में जो सबसे पहले आप देखते हो तो टैली की तरह सेम इसी के अंदर भी पहला ऑप्शन भी सी आ गया। तो सी आपका किसको करोगे, जिस कस्टमर ने आपको पेमेंट करी है उसको आप क्रेडिट करोगे। जो भी पेमेंट है आपकी सेम वो सेम मेथड रहेगा जो हमने भी टैली सॉफ्टवेयर के अंदर दिखा था। सेकंड ऑप्शन आपका डेबिट आ जाएगा। अगर आपको कैश रिसिप्ट हुआ है तो हम लेजर को कैश सेलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास बैंक में ट्रांसफर हुआ है तो ऐसी कंडीशन के अंदर हम यहाँ पर भी हम बैंक के अकाउंट को ट्रांसफर करेंगे। तो ये पूरी जो डिटेल के साथ हम जो हमारा बीजी सॉफ्टवेयर सीरीज का जो पार्ट थ्री वीडियो आएगा नेक्स्ट में, उसके अंदर डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे कि अगेंस्ट रेफरेंस क्या चीज होता है, न्यू रेफरेंस क्या होता है, किस कंडीशन में हमें अगेंस्ट रेफरेंस होता है, किस, किस अगेंस्ट में हमें न्यू रेफरेंस करना है, किस कंडीशन के अंदर हमें एडजस्टमेंट करनी होती है। तो ये पूरा प्रैक्टिकल वीडियो हमारे बीजी सॉफ्टवेयर का जो थ्री, थ्री का जो पार्ट थ्री आने वाला है उसके अंदर आपको प्रैक्टिकल व्यू तरीके से आपको सीखने को मिलने वाला है। और आज की इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज वीडियो को आप लाइक जरूर करना, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज वो भी जरूर कर लेना।